सुमन का टेलीफोन था, उसने तुरंत बुलाया था। उसकी आवाज़ पहचानने में देर लगी थी। कमज़ोर आवाज़, दूर कहीं किसी घने जंगल के कुहासे में डूबती उतराती आवाज़ थी। आ सकती हो? प्लीज़ आ जाओ। फिर सोचने के लिए क्या बचा था? यूनिवर्सिटी में एक ही क्लास थी। क्लास लेकर वो निकल गई थी। बीच में अपने को कई बार टोका था, धीरे चलाओ गाड़ी। पता नहीं सुमन कैसी होगी, क्यों बुलाया उसने, इतनी अवश कैसे हो गई वह? सवालों से घिर गई थी। मानसिक दबाव में ध्यान ही नहीं रहा। देखो, स्पीडोमीटर की सुई अस्सी पर थी। उसने अपने आप को चेताया था, सुमन धीरे चला गाड़ी, देख तुम्हारे स्पीडोमीटर की सुई अस्सी को छू रही। तो क्या हुआ? वो बेपरवाह थी। सड़क पर ट्रैफिक तो देख, मत देख ट्रैफिक, तू मेरी तरफ देखना। और वो देख ट्रैफिक पुलिस वाला। सुमन ने गाड़ी बाईं तरफ लगाकर रोक दी थी। वे दो थे, पास आए थे। क्या हुआ? सुमन ने मासूमियत से कहा था। मैम, आपने येलो लाइंस जंप की है। मैंने? कैसे? मैं तो गाड़ी चला रही हूँ। कौन सी लाइन? लाइन कैसे जंप करूँगी? आप मजाक मत कीजिए। लाइए लाइसेंस दीजिए। लाइसेंस तो इस वक्त नहीं है, असल में जल्दी में दूसरा बैग उठा लाई। वो नाराज़ हुआ था। आप बातें बहुत करती हैं, उतरिए गाड़ी से, आप नीचे उतरिए। वो दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरी थी। देखो भैया, बात यह है कि तुम पुलिस वाले हो, हाथ हिलाने का खाते हो, है ना? मैं यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ, इसलिए बातें करने की रोटी खाती हूँ। उन दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा था। बड़े वाले ने कहा था, आप बातें बहुत करती हैं, उतरिए गाड़ी से, आप नीचे उतरिए। में दूसरा बैग उठा लाई। वो नाराज़ हुआ था, लेकिन चालान तो आपको कटेगा, लाइए दो सौ रुपये दीजिए। ओह, आपसे बताया था ना कि दूसरे वाले बैग ले आई हूँ, इसमें तो पैसे हैं ही नहीं। उन्होंने फिर एक दूसरे की तरफ देखा था। इस बार जाने दीजिए, आगे से ध्यान रखूंगी, सुमन ने भोलेपन से कहा था। ठीक है जाइए, छोटे वाले ने कहा था। वो झट से गाड़ी में बैठ गई थी। गाड़ी स्टार्ट की और चल दी थी। सुमन हंसी थी, वही बिंदास हंसी। सुमन ने हवा में बाँह उठाकर चूड़ियां खनकाई थीं। फिर इतनी सारी चूड़ियां पहन आई हो, प्रिंसिपल ने देख लिया तो? क्यों पंगा लेती हो तुम उससे? अगर नहीं भी देखा अलका तो भी उसे दिखाऊंगी। कुंठित औरत है ना यह नन।
नन मीन्स नन, अर्थात कोई नहीं, कुछ नहीं। मतलब जिसका कोई ना हो, जिसके पास कुछ ना। क्या परिभाषा की है तुमने नन की। सुन, मुझे कहती है क्लास में चूड़ियां पहनकर मत जाया करो, क्योंकि टीचर को क्लास में सोबर होना चाहिए। पूछो इस नन से कि सोबर होने में और चूड़ियां पहनने में कौन सा विरोध है? है कोई विरोध क्या? कहीं किसी शब्दकोश में लिखा है क्या ऐसा? सुमन मस्त मौला थी, सारा समय हंसी की हिलोर में झूमती रहती। वो हंसती तो लगता अमलतास हवा में झूल रहे हैं, गुलमोहर खिल उठे हैं, लाल पलाश चटक गए हैं। हंसते हंसते लोटपोट होती जाती और बताती रहती, सुनो अलका, आज एक घोंघा मिला था लाइब्रेरी में। साला किताबों के रैक के पास खड़ा होकर मुझे घूर रहा था। पूछा क्या क्या है? बोला तुम दुनिया की सबसे सुंदर किताब हो, पढ़ना चाहता हूँ तुम्हें। Let's go for lunch. मैंने कहा no, we will go for dinner. उसने थोड़ा सोचा था, फिर कहा ओके, डिनर के लिए चलेंगे। मैंने कहा डिनर के बाद? डिनर के बाद कहाँ चलोगे? उसकी आंखें फटी की फटी रह गई। वो भाग गया था साठ की स्पीड से। सुमन खिलखिलाती, लगता हरियाली की तरफ की खिड़की खुल गई हो। पर कॉलेज में लोग उसे पसंद नहीं करते थे। वो अपने अस्सी प्रतिशत और अच्छे इंटरव्यू के बल पर आई थी। पैंतीस कैंडिडेट थे जब उसका सिलेक्शन हुआ था। उनमें एमफिल और पीएचडी भी थे और वो सिर्फ एमए थी। हाँ, छात्राएं उसे हमेशा घेरे रहती। कोई उसके कपड़ों की तारीफ करती, कोई इसकी कॉस्ट्यूम ज्वेलरी की, तो कोई उसकी सुंदरता की। वो पहली थी जो कॉलेज में सलवार कमीज पहनकर आई। प्रिंसिपल ने उसे बुलाकर कहा था, प्लीज़ कम इन साड़ी। पर क्यों? प्रिंसिपल को इस क्यों की उम्मीद नहीं थी। Come in sari for teaching. No ma'am, this is our dress, we are Punjabi. और फिर वो बिना सिली सा, साड़ी क्लास में खिसक गई थी। उसने ठहाका लगाया था। क्या? यस मैम। और फिर ये जो बिना सिली हुई साड़ी है, यदि क्लास में खिसक गई तो? उसके बाद वो काफ़ी समय तक साड़ी ही पहनकर आती रही थी। नेवल के नीचे बांधी गई साड़ी, टखनों को छूता हुआ पल्ला और बिन बाहों का स्ट्रैप वाला ब्लाउज। आज यह कोई खास बात नहीं लगती, लेकिन बीस बाईस साल पहले यह आसान नहीं था। वह भागती हुई उसके सामने आई थी, हंसी से बेदम बोली, प्रिंसिपल कहती है तुम सलवार कमीज और दुपट्टे में आ सकती हो।
सुमन उदास थी। पूछा था, क्या हो गया, हॉस्टल में क्यों रहना चाहती हो? तुम्हारा घर है, फिर तुम्हारे डैड हैं, उन्हें बुरा नहीं लगेगा? देर से क्यों आती हो, कहाँ जाती हो, क्यों जाती हो, किसके साथ होती हो? क्या मैं बच्ची हूँ? लेकिन उनके लिए तो बच्ची ही हो ना। छोड़ यार, तू भी उनकी तरफदारी करने लगी। अच्छा आज रात को घुंघरू में आ जा। पर तू कैसे आएगी बेचारी अलका। अच्छा तू ये बता, तेरी शादी को पाँच साल हो गए। हम्म अनमने भाव से उसने हामी भरी थी। दो बच्चे भी हैं, चलो ये भी ठीक है, पर यार तू एक ही आदमी से दिन रात घिरी रहती है, बोर नहीं होती क्या? वो खिलखिलाई थी। पर अलका ने कहा था, कुछ समझी नहीं मैं। सब समझती हो, तुम्हें मेरी बात से कल्चरल शौक लगा है और कुछ नहीं। एक दिन कर्नल चोपड़ा ने घर पर बुलाया था। कॉलेज में एक नोट उसके नाम का कोई दे गया था, please see me soon. Phone भी आया था। कर्नल चोपड़ा की आवाज़ थी, पर पहले जैसी नहीं। अलका, क्या तुम आज आ सकती हो? ज़रूरी बात करनी है सुमन के बारे में। ड्राइवर तुम्हें कॉलेज से ले आएगा। वो गई थी। कर्नल चोपड़ा बेचैन से थे। अलका, सुमन तुम्हारा बहुत मान करती है। सुमन की माँ नहीं है। उनकी आंखें नम थीं। पंद्रह साल की थी जब से मैंने इसे माँ और बाप दोनों बनकर पाला है, लेकिन मैं माँ बनकर भी कभी नहीं बन सका। सुमन का रात को देर से आना मुझे बहुत परेशान करता है। तुम समझा कर देखो, शायद वो रुक जाए। जी मैं कोशिश करूंगी। पर वो जानती थी कि यह सब व्यर्थ था सुमन से कहना। मैंने कहा नहीं था, पर मन कसैला हो गया था। कर्नल चोपड़ा की तकलीफ का अनुमान वो लगा सकती थी। कर्नल चोपड़ा की आंखों में चिंता, ममता, भय और अवश्यता एक साथ गहरा रही थी। वे शायद उससे आश्वासन चाहते थे, पर वो जानती थी कि वो भी उन्हीं की तरह कहीं सुमन के बहुत समीप होकर भी उससे बहुत दूर थी। सुमन को उसकी इच्छा के विरुद्ध कुछ भी करने से रोकना मुट्ठी में समुद्र की लहर को बांध कर रखना था। सुमन ने हॉस्टल में शिफ्ट कर लिया था। रात को वो अक्सर देर से लौटती, आधी रात के बाद। वो शराब भी पीने लगी थी। ये ठीक नहीं है सुमन, इस शहर की सड़कों पर तुम सुरक्षित भी नहीं हो। कोई माई का लाल मेरी इच्छा के बिना मुझे छूकर तो देखे। वो तनकर खड़ी हो गई थी। सुमन आई थी। चल अब तू मेरे फादर फिगर, खुश हो जा। मेरा पीएचडी में रजिस्ट्रेशन हो गया है। तीन चार साल जरा डटकर काम कर लूं, गए मेरे मौज मस्ती के दिन। तुम्हारा निर्देशक कौन है? डॉक्टर अजित राय चौधरी। सुमन गंभीर लगी थी। क्लास के बाद वो लाइब्रेरी में चली जाती। एक दिन मिली थी। रिसर्च का काम कैसा चल रहा है? डॉक्टर चौधरी इज ब्रिलियंट. और तुम्हारे डैड कैसे हैं? वो हंसी थी।
वो सुधरने वाले नहीं। आजकल एक नया राग छेड़ा है उन्होंने, शादी कर लो। रोज किसी ना किसी का फोटो और परिचय लेकर आ जाते हैं। ये इंजीनियर है किसी फॉरेन फर्म में, ये मेजर है, इसके परिवार को मैं जानता हूँ, ये मैनेजर है सिटी बैंक में। सबके सब ढक्कन। इसमें बुरा क्या है सुमन, तुम्हें शादी से कोई ऐतराज तो नहीं है ना? लेकिन इस तरह के ढक्कनों से शादी? वो पहले किसी मूड में आ गई थी। इस संडे को डैड किसी डेस्परेट को हॉस्टल में लेकर आ गए थे। बताया नहीं था मुझे कुछ भी, और उसकी ट्यूटरिंग करके लाए थे, पर पता नहीं उसकी शक्ल देखते ही लगा यह मच्छर शहीद होने आया है। डैड ने मेरा परिचय कराया, फिर उसका परिचय देने लगे। मैं अपने आप को रोक नहीं सकी। सोडे की बोतल की तरह भक्क से मेरी रोकी हुई हंसी निकल आई थी और मुंह में भरी हुई चाय की घूंट फव्वारे की तरह बाहर उछल गई थी। चाय की छींटें उस पर भी पड़ी थी। डैडी ने सॉरी बोला था, वे चले गए थे। This is not fair Suman. छोड़ यार, चल कैंटीन में चलते हैं, बड़ी भूख लगी है। सुमन कई कई दिनों तक नहीं मिलती थी। सोचा अपनी रिसर्च में व्यस्त होगी। यूं हम दोनों का टाइम टेबल भी चार दिन अलग ही था। वह दोपहर बाद की क्लासें लेती थी, उसकी सुबह की क्लासें होती थी ताकि जल्दी घर पहुंचकर बच्चों को देख सकूं। एक दिन कॉरिडोर में टकरा गई थी। कैसी हो तुम सुमन? वो खुश लगी थी। ठीक हूँ। तुम्हारा गाइड तुम्हें तंग तो नहीं करता? श्रुति बहुत परेशान है, समय देकर भी विभाग में नहीं रहता। जो लिखकर देती है उसे देखता तक नहीं। तीन साल हो गए अभी अभी तक उसका पहला चैप्टर ही हुआ है। नहीं doctor Roy Chaudhary is committed and very mature, he is brilliant, उसने जोड़ा था। Of course he is. Suman college में कम ही दिखाई देती थी। सोचा अपनी रिसर्च में व्यस्त होगी। एक दिन कॉलेज में धमाका हुआ था। कॉलेज की दीवारें हिल गई थीं। पता चला सुमन प्रेग्नेंट है। कोई पूछता तो कहती हाँ हूँ, लेकिन तुम्हारी शादी शादी तो हुई नहीं। प्रेग्नेंट होने के लिए शादी का सर्टिफिकेट चाहिए होता है क्या? एक अदद मन चाहा मन भाया आदमी चाहिए होता है। कॉलेज में यह खबर जंगल में लगी आग सी फैल गई थी। टीचर से छात्राओं में और फिर प्रिंसिपल तक बात पहुंची थी। प्रिंसिपल ने सुमन को बुलाया था, वो गई थी। प्रिंसिपल ने उसे ऊपर से नीचे तक जांचा था, फिर हिचकिचाते हुए पर दृढ़ता से पूछा था, are you pregnant? Yes ma'am, I am. लेकिन तुम्हारी तो शादी नहीं हुई है, तो क्या हुआ? I love the man and that's all. Principal हतप्रभ सी उसकी तरफ देख रही थी। तुम ऐसा नहीं कर सकती बिना शादी किए। लेकिन ये मेरी अपनी जिंदगी का फैसला है। नहीं, यह सिर्फ तुम्हारी जिंदगी का फैसला नहीं है, यह मेरी समस्या भी है। वो जब भी मिलती थी बाहर किसी रेस्टोरेंट में ही मिलती थी। सुमन बदल गई थी। उसके चेहरे पर संघर्ष की काली छाया साफ दिखाई देती थी।
आर्थिक, सामाजिक और अकेलेपन के विरुद्ध लड़ाई के मैदान जैसा था उसका जीवन। उसने शिल्पी को एक पब्लिक स्कूल में दाखिल कर दिया था। किराए का एक मकान ले लिया था। वो गई थी उसके बुलाने पर। सकरी सी गली से होकर दूसरी मंजिल पर दो कमरों का घर था। सुमन को पहचानने में देर लगी थी। वो हंसी की हिलोर समुद्र की लहर की तरह रेत में खो गई थी। आओ आओ, वो मुस्कुराई थी। फिर हंसी थी जैसे अपना बचाव किया हो। घर बच्चों के बारे में पूछती रही। उसने पूछा था, शिल्पी नजर नहीं आ रही? स्कूल के बाद ट्यूशन के लिए जाती है। दसवीं के बोर्ड हैं इस साल, अभी घंटा भर बाद आ जाएगी। अलका के भीतर तूफान की तरह सवाल घूम रहा था, कौन है वो? पर जुबान पर लाने का साहस नहीं होता था। इन दोनों के बीच यह मर्यादा शुरू से ही रही थी, जो जितना कोई कहना और बताना चाहे उतना ही सुना जाएगा और बस। क्या पियोगी, जैसी सुविधा हो। कुछ देर रुककर अलका लौट आई थी। लगा था सुमन ने अपने को एक किले में बंद कर रखा है। उसके समीप पहुंचना संभव नहीं रहा। शिल्पी बड़ी हो रही थी। बचपन में मासूम सा सवाल होता था, ममा मेरे पापा कहाँ हैं? वो हमारे साथ क्यों नहीं रहते? किसी तरह से यह सवाल खिसका देती। कई बच्चों के माँ बाप माँ नहीं होती, कई के पापा नहीं होते और कई ऐसे भी होते हैं जिनके दोनों नहीं होते। मैं ही तुम्हारी माँ और पापा हूँ, दोनों हूँ। एक दिन शिल्पी बिल्ली की तरह सतर्क सी आई थी। मम्मा, वो सुबह के लिए लेक्चर तैयार कर रही थी, उसने ध्यान नहीं दिया था। मम्मा, हाँ बोलो, कुछ चाहिए क्या? मम्मा, वो अटकी थी। आप विडो हैं या डिवोर्सी हैं? उसने हाथ से किताब गिरते गिरते बची थी। उसने अपने आप को संभाला था, सख्त आवाज में पूछा था, इससे तुम्हें क्या फर्क पड़ता है? जाओ अपना काम करो। स्कूल में, पास पड़ोस में, बाहर कई जगह शिल्पी विकट सवालों का सामना करती और आकर माँ पर बरसती। सुमन सोचती शिल्पी थोड़ी और बड़ी हो जाए, समझ सकने के योग्य हो तो वो उसे सब सच बता दे। सुमन कोशिश करती कि शिल्पी और उसके बीच दूरी न रहे, संवाद बना रहे, पर हर रोज किसी न किसी बात पर शिल्पी नाराज हो जाती। सुमन जानती थी उसकी नाराजगी के कारण घर से बाहर थे, पर जहर धीरे धीरे घर में घुलता जा रहा था। शिल्पी बारहवीं का इम्तहान दे चुकी थी। कॉलेज के दाखिले का फॉर्म हाथ में लिए खड़ी थी। मम्मा, उसकी आवाज में तलकी थी, मेरे पिता कौन है? उसने हमेशा की तरह सवाल को टालना चाहा था, व्यस्त होने का नाटक किया था। अचानक आगे बढ़कर शिल्पी ने अपनी अट्ठारह साल की मजबूत गिरफ्त में जकड़कर सुमन को कुर्सी पर बिठा दिया। मेरे पिता कौन हैं? कहाँ हैं? मैं बालिग हूँ और मुझे जानने का अधिकार है। मैं किसकी बेटी हूँ? वो फड़फड़ाई थी कुर्सी से उठने के लिए। उसने बलपूर्वक उसे उठने से रोका था। सुना है आपने शादी नहीं की तो भी मेरे पिता कौन है? ठीक है, सुमन तनकर बैठ गई थी। हाँ, मैंने शादी नहीं की तो क्या हुआ? जानना चाहती हो? ज़रूर जानना चाहती हो तो सुनो, डॉक्टर अजित राय चौधरी तुम्हारे पिता हैं। शिल्पी की पकड़ ढीली पड़ गई थी। उसने अपने बैग में सामान डाला था। वो उसे चुपचाप सब करते हुए देख रही थी। मैं उनसे मिलना चाहती हूँ। रात की ट्रेन की बुकिंग है, सुबह पहुँच जाऊंगी। शिल्पी घर का पता हाथ में लिए भटकती हुई अजित राय चौधरी के घर पर पहुंची थी। घर के बाहर की प्रोफेसर अजित राय चौधरी के नाम की पट्टी देखकर उसने एक लंबी सांस ली थी। आखिर वो पहुंच गई। घंटी पर उंगली रखते हुए उसके भीतर की सारी ऊर्जा जैसे उंगली के पोर में केंद्रित हो गई थी। अगले पल की प्रतीक्षा में वो सांस रोके खड़ी थी। दरवाज़ा खुला, सामने लगभग उसी की उम्र की एक लड़की खड़ी थी। कहिए, शिल्पी अकबकाई थी। प्रोफेसर अजित राय चौधरी? उसने रास्ता बनाते हुए अंदर की तरफ इशारा किया था। आइए, अंदर आइए। मैं डॉक्टर सुमन चोपड़ा की बेटी शिल्पी हूँ। बुजुर्ग व्यक्ति ने कांपते हाथों से किताब एक तरफ सरका दी थी। वह उठकर खड़ा हुआ था और कंधे पर हाथ रखकर उसे अंदर कमरे में ले आया था। उसने उसे सोफे पर बैठने का इशारा किया था और स्वयं उसके सामने बैठ गया था। कौन सुमन चोपड़ा? मैं नहीं जानता। वो जल्दी ही उससे निपटने के मूड में था। आपकी रिसर्च स्टूडेंट थी सुमन, आप उसे जानते भी हैं और मैं उसकी बेटी हूँ या किसी की भी बेटी हो, उससे मुझे क्या? क्यों आई हो यहाँ? मुझसे क्या चाहिए? वो तड़प कर उठ खड़ी हुई थी। सुमन की बेटी यहाँ क्यों आएगी? आप नहीं जानते? उसे समझ नहीं आ रहा था। चारपाई पर बैठी बुजुर्ग स्त्री, उसकी हमउम्र लड़की का बुजुर्ग को दादू कहना, भागते दौड़ते हंसते खेलते बच्चे और सफ़ेद बालों वाला प्रोफेसर अजित राय चौधरी। प्रोफेसर चौधरी ने शिल्पी को सामने पड़ी कुर्सी पर बैठने का इशारा किया था। दोहराया था, कहो। शिल्पी बैठी नहीं थी। पूरे रोष और वितृष्णा से भरकर उसने कहा था, मैं डॉक्टर सुमन चोपड़ा की बेटी शिल्पी हूँ। बुजुर्ग व्यक्ति ने कांपते हाथों से किताब एक तरफ सरका दी थी। वह उठकर खड़ा हुआ था और कंधे पर हाथ रखकर उसे अंदर कमरे में ले आया था। उसने उसे सोफे पर बैठने का इशारा किया था और स्वयं उसके सामने बैठ गया था। कौन सुमन चोपड़ा? मैं नहीं जानता। वो जल्दी ही उससे निपटने के मूड में था।
आपकी रिसर्च स्टूडेंट थी सुमन, आप उसे जानते भी हैं और मैं उसकी बेटी हूँ या किसी की भी बेटी हो, उससे मुझे क्या? क्यों आई हो यहाँ? मुझसे क्या चाहिए? वो तड़प कर उठ खड़ी हुई थी। सुमन की बेटी यहाँ क्यों आएगी? आप नहीं जानते क्या? मैं नहीं जानता किसी भी सुमन को। वो उठ खड़ा हुआ था। झूठ बोलते हैं आप। तुम्हारी माँ झूठ नहीं बोल सकती क्या? नहीं, मेरी माँ कुछ भी कर सकती है, पर झूठ नहीं बोल सकती। फिर ऐसा घिनौना झूठ। चली जाओ यहाँ से। बुजुर्ग ने डपटा था। चुप क्यों करूं? मुझे किसका डर है? वो बाहर आंगन में आकर चिल्लाई थी, सुनिए आप सब लोग सुनिए, प्रोफेसर अजित राय चौधरी मेरे पिता हैं, मेरी माँ सुमन चोपड़ा के पति हैं। ध्यान से सुनिए आप लोग, इस व्यक्ति ने सिर्फ मेरी माँ को ही नहीं, आप सबको भी अंधेरे में रखा है। झूठ को जिया है इसने अपने परिवार के बीच। घर के आंगन में जैसे किसी ने बम फोड़ा हो। बड़े बच्चे, स्त्रियां, लड़कियां, लड़के सब एकत्रित हो गए थे। सबने अपने कानों पर हाथ रख लिए थे। उनकी आंखें फैल गई थीं और मुंह खुले थे। ये लड़की पागल है? बुजुर्ग की जुबान लड़खड़ा रही थी। निकालो इसे यहाँ से। बुजुर्ग स्त्री माथे पर हाथ मारकर चारपाई पर ठह गई थी। बच्चे सहमे खड़े थे। लड़कियां और औरतें कोने में सिकुड़ सी गई थीं। शिल्पी आंगन के बीच में खड़ी थी। आप चाहे मेरे पिता हों, पर मैं आपसे नफरत करती हूँ, नफरत करती हूँ आपसे। डरपोक हैं आप, डरपोक और झूठे। बुजुर्ग व्यक्ति देहरी और आंगन के बीच खड़ा थरथरा रहा था। घर के आंगन में तीन पीढ़ियां खड़ी थीं, स्तब्धता के समुद्र में डूबती उतराती। बुजुर्ग खौल रहा था। इतने सालों बाद ये कैसे हुआ? क्या मेरे मुंह पर यह कालिख पोत रही है? सुमन ने देखकर भी उसकी तरफ नहीं देखा था। शिल्पी ने कंधे से बैग उतारकर नीचे रख दिया था। मम्मा, शिल्पी सुमन का रास्ता रोककर खड़ी हो गई थी। आपको मेरी जिंदगी नष्ट करने का अधिकार किसने दिया? अपनी जिंदगी पर आपका अधिकार हो सकता है। जिंदगी को प्रयोगशाला बनाकर जो चाहे प्रयोग आप कर सकती हैं, लेकिन मेरी जिंदगी पर आपका अधिकार? आपने मुझे गिनी पिग समझा था। आप सोचती हैं कि मैं गिनी पिग हूँ? नहीं, आप ऐसा नहीं कर सकती। क्यों किया आपने ऐसा मेरे साथ? वो सुबक रही थी। सुमन निश्चल और निश्चेष्ट खड़ी थी। शिल्पी और उसके बीच घना अंधेरा जंगल उगाया था। गहरी चुप्पी और साए साए की आवाज़ों के बीच शिल्पी की सिसकियां सुनाई दे रही थीं।